दोस्तों, एक बैंक में जॉब करने वाला शख्स अपने जीवन में बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करता है, लेकिन कुछ घटनाएँ ऐसी हो जाती हैं जो उसकी लाइफ को थ्रेटन तक करती हैं। बट इन सभी चीज़ों के बीच में एक बैंकर अभी भी डटा हुआ है। आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर ध्यान यहाँ पर दिलाना चाहूँगा। बारामूला में अभी एक ग्रामीण बैंक के मैनेजर पर आतंकवादियों ने हमला किया, बट भगवान का बहुत बहुत शुक्र है कि वो भाई सेफ़ हैं, उनको कुछ नहीं हुआ और हम आशा करते हैं कि वो स्वस्थ हमेशा रहें और इस तरीके की घटनाएँ ना हो। लेकिन गाइस आपको बता दूँ, जो नॉन लोकल्स हैं, ठीक है, ज़्यादातर उनको टारगेट यहाँ पर किया जा रहा है। तो अभी इसी सिलसिले में अलंकृत भाई ने ट्विटर पर भी लिखा था, this is something at the rate D F S India should take seriously. मतलब कहीं ना कहीं पर जो नॉन लोकल्स को टारगेट अगर किया जा रहा है तो ये सब चीज़ों से बचने का तरीका ही है कि उनको वहाँ पर ज्वाइनिंग ना दी जाए, ठीक है। और ये एक ऐसी चीज़ें हैं कहीं ना कहीं पर आने वाले टाइम पर जम्मू कश्मीर जैसी जगह पर हो रही हैं, ठीक है। अभी पिछले दिनों आपने देखा कि एक बाइक को तो ब्रांच में गोली मार दी गई थी और ये बहुत ज़्यादा Shocking था। और लगातार इन चीज़ों से भी अगर कोई लेसन नहीं मिल रहा है, ठीक है, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्ट्री है इनको सोचना चाहिए और तत्काल प्रभाव से ऐसे बैंकर्स को सिक्योरिटी, सेफ्टी हर एक तरीके से इनको प्रोवाइड करानी चाहिए ताकि ये गाइस आगे काम कर पाएँ। क्योंकि आ, कुछ चीज़ें अगर इस तरीके से होती रहेंगी तो बंदा बहुत ज़्यादा उसका मनोबल टूट जाएगा और वो इन ब्रांचेस को कैसे आगे ऑपरेट कर पाएगा। तो अभी रिसेंट में वहाँ पर जांच वगैरह हो रही है और यही पता चला कि जो आतंकवादी हैं उन्होंने देहरादून के विवेक कुमार पर हमला करने का जो है प्रयास किया था और अभी जो है वो सेफ़ हैं, ऐसी कोई खतरे की बात नहीं है, सुरक्षित वो बच गए। और जो उत्तरी कश्मीर का जो पट्टन इलाका है गौसबाग में, वहाँ पर ये वाली घटना हुई और उसके बाद में आप देख सकते हो किस तरीके से ये एक जो कश्मीर फ्रीडम फाइटर्स हैं इन्होंने अपना एक प्रेस रिलीज भी निकाला अर्लियर टुडे और cadre carried out an operation in Gausbagh Pattan in which a local bank manager Vivek Kumar was shot, as we have already warned about our operations against these settlers working on the Modi-led agenda of settlement in Kashmir. Tomorrow it was a Vijay Kumar, today it is a Vivek Kumar. Be ready, next turn is yours. Wherever you are, we are coming for you. मतलब गाइस इस तरीके की अगर धमकी दी जा रही है तो मुझे लग रहा है कि गवर्नमेंट को बहुत ही स्ट्रिक्ट अपना एजेंडा सेट करना चाहिए। या तो पूरी तरीके से फुल्ली प्रोटेक्शन दो, नहीं तो फिर इनको वहाँ पर मत रखो, ठीक है। और इसी सिलसिले में राजस्थान मरुधर ग्रामीण बैंक ऑफिसर्स यूनियन है, इन्होंने भी अपना एक लेटर लिखा और प्रॉपर सारी चीज़ें हैं जो सुरक्षा व्यवस्था है इसको प्रॉपर जो है बहाल किया जाए और इनको प्रोवाइड किया जाए, इसके लिए इन्होंने लिखा है। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को शेयर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर इन मुद्दों को समझेंगे तो कहीं ना कहीं पर वो ट्वीट भी करेंगे और जो बैंकर्स हमारे भाई हैं इनके लिए कुछ पॉजिटिव हो पाएगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को शेयर करेंगे। Thank you so much and जय हिंद मेरे दोस्तों।